सच शिरीय काल जी तड़े सारें दा सड़े चैनल ते स्वागत है अज मैं तड़े लेई एक छोटा जा बायोलोजी दा टेस्ट लेके आया हाँ जिस विच अप अलग पग बायो दे 15 कोशिंज करांगे इन दे विच मैं कोशिश कीती है कि हर चैप्टर तो कोशिंज चक्के जान सो देट तानूंभी पता लग सके ताड़े केडे चैप्टर विच ते आरी है तानूंग होर प्रक्टिस दी ज़रूरत है चलो जी मैं टेस्ट शुरू करूं तो पहला सब नूँ ए कहना चाहांगा कि तुसी अपनी नोटबुक को लेके बैठो अते नाल नाल इस टेस्ट नू रिटन सॉल्व करो अते एंड ते अपने मार्क्स देखो कि तुसी इस टेस्ट वे चिन्ने अंक प्रापत कीते हैं ज्या अगर तानू आंसर पता है कमेंट बॉक्स वी अंसर कर सकते हो तुसी इह हर कुश्चन नोट पॉस करो उन्दे ते पांज तो दस सेकिंड दा समा लो ते अंसर करो चलो जी अपने को लागया जी साइटोलोजी देखो जी साइटोलोजी हुन दिये स्टडी अफ सेल सेकिंड आगया जी हिस्टोलोजी यह अपना correct अंसर है जी हिस्टोलोजी है जो यह हुन दिये अपनी अपनी study of tissues अपनी बाकि ऑप्शन नूँ भी देख लेने हा अगली ऑप्शन आगी जी कार्दियोलोजी कार्डियोलोजी study of heart नू कियां देने यह ऑप्शन गलत है ति टिस्व ल चाहिए दे हन, male hormone अपने कुल होंदेने जी, testosterone ते एह hormone दी class नो की बोल देने, androgens, बाक्की इत्थे जड़े options दित्ते ने, आपना ना नो देख देया, अपने कुल दित्ता है जी, एना ने, estrogen, ठीके जी, progestron, ते HCG, ए तिन्नो ही जड़े hormone ने, ए फीमिल्स दे hormone ने, testosterone एक male hormone है, चल दे हैं जी, अपने अगले question वाल, बहुत ही अच्छा question, बड़े ही तरीके नल बनाया गया, उनना ने किया जी, for his experiment on heredity, mendel used, mendel ने, अपने experiments लई, केड प्लांट नो वर्तिया, देख हो जी, अपने कुल चार options देती है, चारों दे, चारों साइन्टिफिक नेम देते होई ने, पहला जी, रोजा इंडिका, सॉलेनम ट्यूबरोसम, पाइसम सटाइवं, ते मैंगी फिरा इंडिका, थानू चारां दा, अपनी नॉर्मल लेंगवेज देवे, चे, common नेम पता होना चाहिए, रोजा इंडिका होंदा जी, गुलाब, अपने को लागय जी, सॉलेनम ट्यूबरोसम, अलू नू बोल्या जन्दा है, पाइसम सटाइवं, मतर दे पोदे नू, पी प्लांट नू, ते मैंगी फिरा इंडिका, मैंगो नू, सो इथे अपना करेक्ट ओप्शन बनेगा, जी, पाइसम सटाइवं, मतर दे दाने उते, मतर दे पोदे उ होन अपा मैंडल वाले चैप्टर वेच आए, जो 10th क्लास दे है, इस तो बाद अगला, मैंडल वाले चैप्टर दे नाली, evolution वाला चैप्टर है, इन दे विच्चो अगला कोश्यन लिया गया है, तो theory of evolution of species by natural selection was given by, देखो जी, कैंदे, natural selection दी जड़ी theory सी, किसने दिती सी, याद रखना है, डार्विन ने दिती सी, जेड़ी natural selection दी theory सी, किसने दिती सी, डार्विन, अगर बाकी scientist दे नाम ते, अपा ते आन दी ये, मैंडल ने अपानू बता जी, अपानू law of inheritance दिते सी, ये वनशिक्ता दे नियम दिते सी, डेल्टन ने अपनी atomic theory दिती सी, लेमार् बट जेड़ी ये थे natural selection वाली है, वो theory मिली सी, जी अपानू, डार्विन जी तो, चल दें अपने अगले question वाल, फिर evolution chapter विच वी question है, बड़ा अच्छा question है, अकसर बच्चे ये थे confused हुंदेने, देख दें आता अड़ा सही हुंदे या नहीं, तुसी ये ना answer जरूर comment box व इनना नू की कहन देने, तलना मता अनू answer दास देना जी, इनना answer है अपने को analogous organ, की answer है जी, analogous organ हुन क्यों है, देखो इनना मता अनू example देना, तुसी एक butterfly नू देखो, ते एक पंची नू देखो, दोना देही जड़े पार ने ओ, उडण दा कम कर देने, पर, देखो, कम स function is the same, पर, अगर तुसी ओना दा structure वेखो, ते दोना दा जड़े structure है, बिलकुल अलग अलग है, तो इनना नू बोल देने, जी, analogous organ, ना लिक गाल हो, ते आन वेच रखे हो, अगर आ जाए, homologous organ होंदे चाहेगा, जी, different function, बट similar structure, चल देहां जी, अपने अगले question वाल, बहुत ही अच्छा question है, देखो जी, sexually transmitted disease, STD, जी में, AIDS होगी, साइफिल्स होगी, गनोरिया हो गया, इन देतों, इनना विच्चो केड़ा, contraceptive आपा नू बचौनदा है, वो है जी, option B, condoms, देखो जी, condoms, एक ऐस तरह दे, contraceptive device ने, जो male ते female दे, शरीर कंगा नू question वाल, अपना अगला question है, जी, 7th question, केंदे जी, the bending of shoot of a plant in response to light, केंदे जी, जो plant दा तना है, उन्दा bend होना light वाल, उनु की बोल्या जन्दा, याद रखना जी, मता नु कई वा रग्गे भी videos बेच दसे, दिथे word आजाए, light, light मतलब जी, photo, ये थे अपना answer की बन जाएगा phototropism, phototropism हुंदा है, जी, movement of stem due to light, चल दे हैं जी, अपने अगले question वाल, अगला question है जी, केंदे, which of the following is not a plant hormone, इनना विचो केड़ा एक plant hormone नहीं है, देखो जी, अच्छा question है, auxin, ए है गया जी, cytokinin AV है जी, abscessic acid AV है, एक होर हुंदा गिबरलिन, ओ भी एक plant hormone है, इनना वि जी, plant hormone नहीं था है कि यह, ए है जी, vitamin C, ए अपने कोल vitamin C है, vitamin C दा ही scientific नाम, chemical नेम हुंदा जी, ascorbic acid, चल दे हैं जी, अपने अगले question वाल, अपना अगला question है जी, the instrument used for measuring blood pressure, सारे अनु पता होएगा इन दा answer, अपने कोल आंसर है जी, sphagnomenometer, देखो जी, तो उसी अक्सर पट्टा जल गोंदेने, तेक साइड तो हवा पर देने, यह, वही वाला meter है जी, blood pressure meter, बाकी meters दी भी गल कर लेने है, इत्थे अपने कोल है जी, stethoscope, stethoscope जड़ा अपने दिल दी तड़कन नों सुननन वास्ते यूज हुंदा है, blood meter नाम दी, कोई चीज नहीं हुंदी, अपनी oxygen blood विच कुली हुई है, उस दी मातरा दस्दा है, चल दे हां जी, अपने अगले question वाल, मैं उमीद करदा, तुसी सारे अच्छा score कर रहे होगे इंदे विच, तुसी अपने answers नो comment box विच, या अपनी note books दे लिखो, ते बाद विच, इस सारे questions दे answer, match करना कि तड़े किने marks आए, अपना अगला question, अच्छा question है, ये देखो, life processes विच विच विचो question पाया हूए है, respiration विच हो, कहनदे जी, in cockroach, the blood enters, और ये थे wrong हो गया, blood नी जी, इथे आएगा air, कहनदे जी, cockroach दे वेच, जेडी air अँन्धी बाडी वेच, किमें enter कर दी है, वो enter कर दी है, याद रखना है, spiracles दे थरू, का दे थरू enter कर दी है, spiracles, देखो जी आ, cockroach मानलो in the body है, in the side थे न, छोटे-छोटे चे, कुंदे न, अनु बोल दे है, spiracles, इत्थो हैं, जेडी की हुन दी है, cockroach the body दे विच, air enter कर दी है, ठीके जी, होर दस दा, देखो बाकी, जडी skin आगी, skin दे थरू, कौन साल एंदा है, अपन उपता है, डड्डू skin दे साल एंदा है, या earthworm, gills आगे जी, पानी विच रहन वाले जीव, मच्छियां, gills दे थरू, साल एंदी है, ते lungs दे थरू, इंसान वर गे जीव ने, जड़े हो साल एंदी है, चल दे हैं जी, अपने अगले स्मॉल इंटेस्टाइन वेच, एक हिपाटिक डक्ट हुन दी है, जी, जेड़ी एंटर कर दी है, स्मॉल इंटेस्टाइन वेच, उन्दे वेच हुन दा है जी, बाइल जूस, ठीक है जी, याद रखना है नू, अग्ये चल दे हैं जी, अपना 12th number question, बड़ा ही अच्छा question ह ने, who invented the vaccine, एक एडे chapter विच हो है, एक question है जी, अपना, why do we fall class 9th वाले chapter विच हो, देखो जी, vaccine, ए मनू मेरे सर ने, ट्रिक दसी सी, साहिल सर ने, जेड़े आ दिया, अकसर तुसी वीडियोस देख देओ, quality दिया, जोग्रफी दिया, उन्ना ने दस्या जी, vaccine किये, कहने जी, vaccine है, एड़ा वड़ाइब, Edward Jenner, इन्दे नाम तो तुसी याद रख सकते हो, एड़ा वड़ाइब, सो अपने कोल ऑप्शन किये, ऑप्शन है, 12th vaccine दा किये, जी, आजी, कल टेंशन पही हो, यह ना, जी, सारे नू वेक्सिन लगवाना है, वेक्सिन लगवाना है, अपा कही एड़ा वड़ाइब, बतेंद नाम भी की है, Edward Jenner, ऐस तरह तुसी यह नू एक अपना मैमोनिक बना सकते हो, छल दे हैं जी, अपने अगले कोशन वाल, कहन जी, अच्छा कोशन, cell chapter दे विच ओ कोशन है, जी, which of the following is known as kitchen of plant cell, देखो जी, plant cell दी kitchen को उने याद रखना है, जी, अपना अंसर की बन्दा है, जी, chloroplast, चल दे हैं जी, अगले कोशन वाल, फिर cell chapter विच ओ कोशन पाया गया, देखो जी, who discovered the living cell, living cell किसने discover किते हैं, जी, याद रखना है, easy trick दसना, living L तो स्टार्ट होंदा है, तो scientist दा नाम ही, Levenhawk L तो स्टार्ट होंदा है, इन्हों तुस जी, कि हो, Robert Hook जी ने cell discover कीता, होन इत्थे मत अनु एक थोड़ी जी, हल्की जी, story दसना, देखो, Robert Hook, आपा केने हैं जी, एक cell वेचे इसने, एक hook मारी, ठीके, एक hook मारी ते इन्हों दिसया cell, बंदे ने की दिख्या, hook मारी cell दिसया, Robert Hook, फिर एक बंदा सी, Levenhawk, इन्हें द देखो, नाम दे वेच, Brown आ रहे है, cell दे वेच एक पूरी जी, वड़ी दी चीज, Nucleus, किन ने देखी, Robert Brown ने, एक बंदे ने काम की किता, जी, Nucleus, देख्या, Robert Brown, तुसी ऐस तरह याद राख लेना, cell दे वेच, पूरी जी, चीज, लास्ट जेडे थे, scientist दे नाम दिता ह लेच, केंडे, टिशू, कंड़क्त करदया, वाटर प्लांटस दे वेच, देखो ऑने इकोल, प्लांटस दे वीच, वाटर गंड़क्त करदया, जयल लम, कान कंड़क्ट करदया, जयलम, ते अगर गला जे, Hisria student की हुँ दा जी BGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGeGe सो, इत्थे आग अलतां सही नहीं हांगी चल दे नंगी प्रजनन वाल याँग कोई दिकत नहीं यह हैंडी जे अला पनों सही है। हुंदे सिर्फ एंजी उस्परम दे विच फॉल हुंदे हन फिर आपा चुथी कल बाल चल दे हैं जी आफ्टर फर्टिलाइजेशन गे गिव राइस तो फ्रूट्स बिलकुल सही है जी फुलना दी फर्टिलाइजेशन होन तो बाद उनना दा फल बन जन्द है फ्रूट बन कैंदे जी गुणा दा माता पिता तों बच्चे वेच जाना किस कारन हुदा या किंदे थ्रू हुदा ए हुदा जी जीन्स दे थ्रूब ऑप्शन फूर अपनी आ जेगी जीन्स चल दें जी अपने अगले कुश्शन वाल अच्छा कुश्शन काफी बार पहलना भी ये रि ग्रूप ओ जिड़ा अपने को यूनिवर्सल डोनर है जेता नू पोचलवे यूनिवर्सल असेप्टर ओ हुंदया जी अपने को याद रखना है तो पर इत्थे अपनी अंसर की बंदी जी ओप्षिन थर्ड अंसर इस ओ चल दियां जी अगले कोश्चिन वाल केंदे जी दे ग्रूप ओफ रावरिंग प्लांट्स इस नोन अज केंदे फुल पैदा करने वाले पोद्धियां दे ग्रूप नूँ की केंदे ने देखो जी हुने में अपर दासके आया फुल पैदा करन वाले पोद्धियां दे ग्रूप नूँ बोल्या जन्दा जी एंजी ओस परम याद रखना है इते बाकियां वारे भी में तानु एक एक गल्द अस दिना ब्रायो फाइटा हुन देने जी एमे दे पोद्धे जड़े पानी विच भी रहन देने जिनना दे जीवन चक्कर ल यह बंदिये जी ऑप्शन थर्ड चल देयां जी अगले कोश्चन वाल केंदे जी हाव मेनी चैंबर्स आर प्रेजंट इन हार्ट ऑफ क्रोकोडाइल केंदे जी क्रोकोडाइल यानि की मगर मच दे देल वेच किनने चैंबर हुन दे हन वैसे मगर मच जी जड़ा कैटिगरी चांद है रप्टाइल रप्टाइल से वेच रहन देने तिन पर एकक्सेप्शन ये जड़ा रकोडाइल ले उन्दे विच अपने तरह चार चैंबर हुन देने जी सो प्रेक्ट आंसर इस ऑप्शन थर्ड चैंबर नमबर फॉर मतलब चार चैंबर हुन गे जी चल दियां शचली आपने अगले कोशन वाल केंदे जी फॉर विच्ट डिजीज फ़स्ट विएक्सिन वॉस डेवल полез केанный बमारी लुझ पहली वैक्सिन पहला टीका बनाया गया शी ये बाइः गया आसी इस पाल Puboks दिये विच्छे कंफ्यूज हों दियान दास दिनना काव पॉक्स दा वाइरस वर्तिया गया सी बट केड़ी बमारे लिए बनाया सी जी स्मॉल पॉक्स याद रखना है बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कोशिन है ते एक कोशिन आपा पहला भी डिस्केस कर सकते हैं कर चुके हैं कि वैक्सिंदी खोज किती सी जी एडवर्ड जेनर चल देना जी अपने अगले कोश्चन वाल केंदे जी विच्च टरम इस यूजट वरेड ब्लड सेल और भी सिली के ली टरम वरती जन दिये पहला भी डिसकस होया अपने विच्च आया जी अरित्रोसाइट अरित्रोसाइट टरमे ओप लेट्स लेवर्टी जन दिये जो इनन अनुँ अच्छे तरह याद रखो क्योंकि बहुत बहुत ज्यादा इंपॉटेंट बलाने चल देना जी अपने आज दे अगले कोश्चन वाल केंदे जी दे बेसिक स्ट्रॉक्च्च्च्रल एंड फंक्च्च्च्च्च आफ स्ट्रॉक्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्चच्चल जब तエंप इस टेस्थब फिर ऐंच्च्च्च्च्च्च पर तो फिर गुजारिश करांगा कि तुसिए अपने माक्स प्लीज कमेंट बॉक्स लिख लिख करो सो देट सनु भी पता चल जबे कि किनने बच्चे इस टेस्ट दा अच्छे तरीक के ना लाब उठा रहे ने चल देजी अपने अगले कोश्चन वाल केंदे जी which of the following is called suicidal bag बड़ा ही अच्छा कोश्चन बहुत रिपीट होन वाला कोश्चन इत्थे अपने कोश्चन आगी अपने कोश्चन आगी सेकंड केड़ा जी suicidal bag suicidal bag अपने कोश्चन वाल चल देजी अपने अगले कोश्चन वाल आगे जी 10th नंबर अला कोश्चन केंदे जी which of the following is responsible for formation of fruit इना विच्चो किन दे करके fruit दी formation हुन दिये अपने को ओवरी करके याद रखना है जो fruit दी formation ने ओवरी करके हुन दिये जो seed दी formation ने ओव्यूल करके हुन दिये ठीक है जी अच्छा कोश्चन है इननु भी याद रखना है चल देए जी अगले कोश्चन वाल केंदे जी which is the ultimate source of energy ultimate मतलब सब तो खास main source केड़े energy दा अपनी तर्ती दे जड़ी सारी energy हुन दिये जी सारी energy आंदिये जी sun तो energy आंदिये उस तो बाद लग-लग energy दी फॉर्म दे विचे convert हुन दी रहन दी है आगे जी अपने अगले कोशन वाल केंदे जी name the screen on which image is formed in the eye केंदे अपनी आख़दे वेच केड़ी सक्रीन है जिन दे उत्ते की बन दी है जी image बन दी है इंद ऑप्शन है जी सही रेटीन ना रेटीन ना एक सक्रीन है अपनी आख वेच जिस उत्ते जो कुछ आपा देख देया हो बन दा है उस ची करना चाहिए केंदे जी देखो आपने को ले पैपसिन डाइजेस्ट शूगर इन स्टमक अपनु बता जी पहला दनू कहीं वर्द से पी तो पैपसिन पी तो प्रोटीन पैपसिन शूगर नो डाइजेस्ट नहीं कर दा है गलत हो गया जी केंदे डाइजेशन एंड जिन मा करने चेह थे बट अगली भी ओप्शन डीट कर दें जी किने शूगर याद रख़ए जी जड़ा पैपसिन ओस्यम तो सब्सक्रेशंड में करता है जड़ा क्रिक्षिन अपने को लागी जी कैने जी होप्शन थार्ड कि अपने को नब डीकर डाइजेस्ट कर दांग लेटि हुआ याद रखना है जी option third ठीक है जी option third चल दे हैं जी अपने अगले question वाल केंदे जी which of the following give color to eyes केंदे जी अपनी आख्छा दा पूरी यहां हुंं इस सारी चीजने दा color हुदा जी आइरिस कर यहां आपनी आइज नोगर दिन दा है ठीक है जी आज यहां लास्ट question can they do which of the following reproduce vegetatively by leaves can't they leave the तुर्व कॉन रिप्रडूस करदा एक अर्दाइजी ब्रायो फाइलम याद रखना बहुत बहुत इंपोर्टेंट ए रोसेस ऑफ कनवर्जन ऑफ सॉलिड तू गैस इस कॉल्ड तो गैस दा बन जाना इनू की बोले जान दा इनू बोले जान दा जी सबली मेशन ऑप्शन भी सबली मेशन हुंदा की ये पंजाब इच बोल देने जी जोहर उडना इन देच की हुंदा जी जमें आपा सारे अकसर करां दे विच फिनायल दिया गोलियां वर्त देयां जी कपड़ें देच राख देने आपट अगले साल जदो अपा कपड़े खोल देयां ते अपनों न दे विच्च बोलियां नहीं लब दियां वो गोलियां की हुंदा जी ओ सॉलेड तो ड्रेक्टली कनवर्ट हो जान दियां ग्यास दे विच्च थे ओड़ जान दियां चल दियां जी अपने अगले कुश्च बाल कैंदे जी दलिटमस ब्लू तॉन्स इंटो रेड वाट कैं भी दे पी एच ओफ सॉलेशन केंदे जी जड़ा नीला लेटमस है उन्दा रांग हो गया जी लाल ठीके जी सॉल्यूशन दा पी एच की हो सकते है अगर तुसी मेरी एसेड बेसा ली चैप्टर दी डिटेल्ड वीडियो वेख़्ी होई है ते उन्दे विचा में दे आप बहुत सरे कोशिंट प्रैक्टिस की थे देखो जी बुल्यू तो रेडीलेटमस्ट हो हुन दा जदो कोई चीज होवे एसेड एफ एपने पी एच स्केल हुन दा है जिरो लएकर चौदा थाक हों देखो जी जड़ी चीज जीरो है हुन दा पी एच हुन दा बहुत ज्याद अपने को लग गया जंदा साथ जड़ा हुंदा नीट्रल ते साथ तो उपर लिया चीज़ा हुंदियां बेसिक इना विचो वेखो अपने कोल केड़ा जी सिरफ पांज जी अपने कोल option नमबर बी ठीक है जी चल दें आपने अगले केंदे जी इना दे विचो केड़ा मेटलॉइड मेटलॉइड यानि की जी ड़ना ता मैटले ना नॉन मैटले इन ना दुन दियां मैक्स प्रॉपटी से को अगर तया है देखो जी सल्फर एक टिपिकल नॉन मैटल ए सिल्वर एक मैटले सोडियम एक मैटले option केड़ी बच दीजी silicon computer दे विच तुसी अकसर चीज पड़ी होईगी केड़े semiconductor दे नाल अपने को computer दियाँ chips बनाईया जान दियाँ उन्दा answer आजन्दा हुन्दा जी अपने को लग silicon ठीक है जी so options ही ये थे silicon चल देयां जी अपने अगले question वाल केंदे जी which of the following is ore of aluminium ये सारे और ने पिछली बार ये पिपर्च कुश्चन आया सी की mercury दे और नू की क्या जन्दा mercury दे और नू केंदे सी सिना बार aluminium दे और नू की बोले जन्दा जी bauxite की बोले जन्दा मैं दवारा ये थे ठीक लगा दे न aluminium दे और नू बोले जन्दा जी bauxite चल देयां जी अपने अगले question वाल केंदे जी इनना विच्चों कॉन carbon दा allotrop है which of the following is allotrop of carbon देखो जी allotrop of carbon आपने कुल तेनने एक होंदा जी diamond दूजा होंदा coal या graphite sorry दूजा graphite थे थर्ड आपने कुल होंदा of aluminium oxide on something is called दो process आदियां जी अपने कुल एक कुल एक कुल दी galvanization एक कुल दी anodizing ए तो aluminium ए तो anodizing याद रखना है aluminium oxide दी layer नू केंदे ने जी चड़ाना anodizing galvanization भी वार वार पुच्छा जानदा है ए हुंदा है जी zinc oxide दी layer चड़ाना उनू बोल देने galvanization चल दे हैं जी अपने अगले question वाल केंदे जी which can be used to treat which can vinegar can be used to treat which of following organisms sting केंदे किंदे डंग लेई आपाँ विनेगर यानि की acidic acid नू यूज कर सकते हैं ठीक करन लेई देखो जी आपाँ acid नू यूज इत्ध ही करांगे जित्धे किसे दा डंग होएगा basic ये acid basic अले chapter चापड़ वीडियो डिस्कस कीती है उन्दे कीसी जड़ा वास्प होंदा है जी पूंड पूंड दा डंग होंदा है जड़ा अपने कुल की होंदा है basic होंदा है आपाँ विनेगर acid यूज कर सकते हैं चल दिया है जी अपने अगले कोश्ण वाल केंदे जी ओन विच लॉव बैलंसिंग ओफ यूव रेक्शन इस बेस्ट कोश्ण नीचे गार लना मैं देखो केंदे जी केडे लॉव दे उपपर बैलंसिंग ओफ यूव रेक्शन बेस्ट उन्दी है याद रखना है जी देखो मैं तो इते बैस्ट जी गाल दास दिनना रेक्शन हुंदी कीए बैस्ट जी मैं अपने कोश्ण ले जी हच टू हो एच टू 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 जी होन इते सवाल ली गाल ले जा है कि ओ टू कित्व आया जी अपने कुल दो ऑक्सीजन की मैं हो गया अपने कुल की सी इते एक ऑक्सीजन सी इते दो के मैं हो गया एक आल कैना दा law of conservation of mass option सी की अपने कुल जिन्या चीज़न हुंदी है उन्निया ही रहनदी है ना ता mass वाद सकता है ना mass कट सकता है तो इते जड़ा third लोई वो कम करता है ति उन्दे करके अपनु रियक्शन्स नूँ बैलन्स करना पेंदा है चल देयां जी अगले कोशिनवल केंदे जी इनना विच्चों किस दा मास 35.5 AMU यानि की अटॉमिक मास यूनिट है ये बिल्कुल सिंपल याद करने वाली गल है जड़ी क्लोरीन जी जड़ा क्लोरीन दा पार हुंद है ये अपने क्लों हुंद है 5.5 AMU उमीद करना तो अनु सारे स्वालां दे जवाब ओंदे होंगे ति अज मैं तनु एक रिक्वेस्ट करना तो उसी अपने माक सिरूर कमेंट बॉक्स दे विच दसके जायो तो देट सनु भी पता लग सके कि ता डिनाल नल केस तरह दी ते किन्नी त्यारी चल रही है और अगर ता नु किसे स्पेशल चैप्टर दी वीडियो चाही दी है या स्पेशल टॉपिक दे कोशन चाही देने ता ओ भी तुसी कमेंट बॉक्स विच दा सक देओ ते मैं उस दी वीडियो ता डेली जल्द त लेके आजा मांगा चल देएं अपने अगले कुशन वाल केंदे जी वीच ओफ दे फॉलोइंग इस यूजड तू टू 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 इनडाइजेशन इनडाइजेशन मतलब जी बद हजमी ली आपा केड़ी चीज यूज़ कर देयां अपा अजी हुश SURE, मतलब जी बदेख सौन टू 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 टी झायान जी एपने वासवेच डू टू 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 च जड़ा च्यू करना किसी चीज नू चबाना आपा हमेशा अपनी मर्जिनल चबानने या ऑप्शन था हो जी कि अपनी एथे सेकेंड बट स्टेल आपा ऐसा ही आंसर अपना भी आ गया बट आप बाकियानों भी डिसकस कर देयां यडी हार्ट बीट है जी हार्ट बीट वी किय अपने को लेकी इनवलेंटरी एक्षन है अचित ठीक है जी आपा इच्छा नहीं कर दे दिल हमेशा तड़कदा रहना है आपा जे सोची है मेरा दिल तड़कना हुने रोक जवे तया हमें नहीं हो सकदा थर्ड आ गया जी सलाइवेशन सलाइवेशन ना मतलब बुंदा जी सलाइवा दा सकरीट होना जी अपने मूदे विच लारा जन दी है अपने मूदे विच लारा जन दी है अपने मूदे बहुत ज़ादा पोख लगगी हुन दी है अपा कोई चीज देख लिए या अपा किसे चीज दा नाम भी सुन लिए तय अपने मूच आपके ने अना जी तो वेरी टॉल इस ग्लैंड इस तरह दी केडी ग्रंथी है जिस दी सई फंक्शनिंग ना हून करके या था बंदा बौना रहे जेगा या बंदे दा कद बहुत वद जेगा यह उंदा जी ग्रोथ होर्मून जडी ग्रंथी से क्रीट कर दी है तो ग्रंथी केडी है अपने को पिट्यू ट्री ग्लैंड फोर्थ ऑप्शिन आपने को लागी जी प्यूश कंत्री इनू पंजाबी चुबोल देने प्यूश ग्रंथी ग्रोथ होर्मून रिलीज कर दी है अगर होर्मून ज्यादा से क्रीट हो जबे ते अपने शरीर दी जेड़ा वद शरीरता बहुत ज जी एक्स प्लेसें जी जडी ए सेक्षोल रिप्रड़क्शन ए अलिंगी परजन ने ना विचो किन दे विच होंदा है ऑप्शन ए देख देयां जी अमीबा ते यीस्ट विच केंदे जी बडिंग होन आपानु बता है अमीबा विच बडिंग नहीं होंदी जी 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 एन ना दे विच्च कदे वी अपने को ल बडिंगे जडी हमेशा हुंदी है ऑप्शन भी अपने को ल अल्वेज हुंदी है स्टिल अप अग्य चल देयां हाइडरा फिर रिपीट हो गया हाइडरा नल प्लास्मोडियम जड़ा प्लास्मोडियम में जी ये मल्टीपल आट उड़ा नी ये सीर लेनने एवी की कर देने जी बड़िंग देनाल ही रिप्रड्यूस कर देने सो इत्थ अपना सही अंचर ही जड़ा हो बन जेगा जे ऑप्शन डी जिन्दे विच अपने को लाएगा जी सेंड़् थे फोर्थ आप्शन डी आवी अप्शन सही है ये वाइरस द्वारा किती जान्दी जड़ी गुनुवरी है वो अपने कोल बैक्टीरिया द्वारा किती जान्दी है। चल दियां जी अपने अगले कोशनवाल केंदे जी दविंग्स ओफ हाउस फ्लाई जी जड़े पंख ने जी अपनी आम जड़ी कार वेच मक्खी हुंदी होंदे ते दूसरा अपने कोले जी बर्ड्स दे विंग इनना वेच एकी ने देखो दुन्नों विंग ने दुन्ना दा काम सेम है बट दुन्ना दा जड़ा स्ट्रक्चर है वो अलग लगे जेड़े ऐस तरह दे ओर्गन होंदे ने जिन्ना दा टांचा बिलकुल अलग लग होवे पर वो इको वरगा काम करन उसनु बोल्या जान्दा जी एनालोगस ओ विच भी आना है उनना नलवी तुसी ये सब शेर कर सकते हो चल देखो अगे केंदे जी sleeping sickness is caused by sleeping sickness एक बमारी हो के इन्दे द्वारा हुंदी है याद रखने जी why do we fall ill chapter दा कुशन हुंदी है जी trypanosoma ठीके जी trypanosoma द्वारा एक बमारी है जड़ी sleeping sickness इंसान ना दे विच हु लेक होंदा है complex simple tissue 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 जेडा सिरफ ecotype दे cells तो बने होंदा है complex tissue जेडा एक तो ज्यादा तरहां दे cells तो बने होंदा है पेरनकाइमा कॉलनकाइमा स्क्लेरनकाइमा तिन्नों इस simple tissue ने बच दा किड़ा जी phloem थे xylem होंदेने दो complex tissue पूरे plant system देविच ठीके जी चल देए अ protein ठीके जी अग्या चाया जो जी 19th question वाल चैंदे जी which of the following has hairs on body and memory gland मैं नोट कर रहा है सी यूट्यूब ते लगपा किसे ने आवला chapter cover नी करवाया हुया diversity in living organism chapter मैं नो पता है थोड़ा जा tough है ते थोड़ा जा याद करन वालिया गिलना जादाने सो तुसी कोच चेंदे main main question जरूर करते ने अपनी या पिछली या वीडियोज वे चुई आप आए ना दे कुछ question discuss कीते ने हुने question दे आन्या कैंदे जी memory gland हुन memory gland तो clear है mammals ठीके जी येड़े दो देन वालिया ग्रंतिया जड़े organism चुन दिया हुन अनु कैंदे ने जी mammals त चैंदे झी ते लीक्विड प्रेजंट बत्वीन रटीना ने या थाकुछन है जी है अपने कौल की या आई हंदे यह एपने कुल की या अजन्दे О कि दो चेंबर ने काई फिछ व्ला एक अगे वाला कर दाभ णिधा ना अंगे याद रखना जी जडा अगे याद रखने आप्ष्छ केड़ा जी वी विटरस हुमर औप्षीन बंजेगी अपनी सेकेंड विटरस हुमर इंदा करेक्ट आंसर ही इस एनर्जी कृंसी इन चैल्स इन सेल्स इन बायोलोजी कियान जी शेल्स्टे वीच अनर्जी दी कृंसी किये वो हुंदी अपने को लए ATP Cells से वेच अरजी दी करंसी किये जी ATP इस गल नू याद रखना है ATP दी फुल फॉर्म नू भी तुसी याद रखना है ATP दी फुल फॉर्म हुंदी है Adenosyn Triphosphate की फुल फॉर्म हुंदी है मैं दुवारा रेपीट कर रहे हैं Adenosyn Triphosphate चल दें आजी आपने अगले कोश्चिन वल केंदे जी The breathing and respiration in woody stems of plant takes place through केंदे जी जेडा साल एन दी के रहा ते respiration दी के रहा woody stem लखकड वाली stem विच कितो हुंदी है ठीक है जी देखो ए शायद आपन जेडी Journal Science दी वीडियो किसी सी उन्दे विच भी डिसकस किता सी एक पोर्ज हुंदी ने जिनना नो बोल लिया जान दा जी लेंटी सेल की बोल देने जी लेंटी सेल छोटे छोटे चेक हुंदे हन जिनने दे थुझ जेडी stem में जेडी लककड है ओ की कर दी है जी साल दी है जेडी जेडी अपने शरीर विचोँ जssäस्डि अपने शरीर टक पहुंचान दी है जेडी एक लेर आंदी एकश्पेंशन दी है फेल बंद खुन दिए इस लएर नो की बुल ये छन्द है इनू बोल देने जी पल्स की बुल ये जन्द है नो पल्स ऑप्शन सी है जड़ी अपनी एथे करेक्ट अन्सर जड़ी पल्स हुन दिए जदो अपनी artery expand कर दी तुसी note किता होएगा जदो तुसी कदे doctor को जानने हो ताड़ी pulse चेक कर दे ताड़ी pulse तो ताड़ी heart beat दा idea लगा लेंदे चल दे हैं जी अपने अगले question वाल बड़ाई अच्छा question है केंदे the procedure of cleaning the blood of a person by kidney machine is known as केंदे जी kidney machine तो जदो किसे परसंदा खून साफ किता जानदा है इसनू की केंदेने जी देखो इस सारे नोई पता होएगा इसनू बोल देने dialysis की बोल देने इसनू dialysis इनू dialysis भी बोल देने जानदा है ते इसनू अकसर hemiodialysis भी क्या देता जानदा है ठीक है जी, options ही, याद रखनी है, dialysis या hemiodialysis, ते इनू artificial kidney भी बोल देने इस machine नू, उमीद करना ता नू ए test दे questions अच्छे लग रहे होंगे, तो तुसी नालना लेना नू लिख भी रहे होगे, चल दे हैं जी अपने अगले question बाल, केंदे जी, the growth and the moment of plant in response to touch of an object is called, केंदे जी, जदो पोदे नू किसे चीजनल टच किता जन्द है, किसे object दे परती हो, moment करता है, इसनू की बोल देने, इसनू याद रखना है जी, इसनू बोल दे जन्द है, तिगमोट्रोपिजम, की बोल दे जन्द है, तिगमोट्रोपिजम, यह chapter control and coordination है, important chapter है, hormones वाला chapter, इन दे विच्छो काफी कुछिन बन देने, लो जी, अगला कुछिन भी यह से chapter बेचो, कैंदे जी, the plant hormone, which triggers the fall of mature leaves and fruits from the plant body, कैंदे जी, इसरा दे hormone दा नाम दासो, जड़ा की करदा है, जड़ा लीज डिगन वालेने, बड़ेने, वननानु जल्दी गिराद है यह हुंदा जी इन्हों याद ही रख लेओ तुसी इन्हों केंदेने जी abscessic acid उन्हें याद रखन वाली होर गल की अपने को चार होर्मून ने देखो जी auxin, gibberlin, abscessic acid, cytokinin यह सारे यह अलग अलग काम में कोई होर्मून की कर दा है तने दी ग्रोथ नूग दान दा है, कोई होर्मून की करता है, जड़ा दी ग्रोथ नूग दान दा है सो एक बार तुसी NCRT विच्चो इन्हा सारे यहां दी रीडिंग लेलनी है ते एन्नू दू दन करना है चल देना जी अपने अगले कोश्यन वाल अगला कोश्यन है जी, अपना वाई डू वी फॉल इल चैप्र दे विच्चो केंदे जी, ते डिजीज काला अजार नाम दी डिजीज है केडे माइक्रो अजार नाम दी डिजीज है याद रखना है जी, इन्दा वी ऑप्शन सी है जी, लेश्मेनिया जड़ी डिजीज है, लेश्मेनिया एक अपने को सुक्षम जीवे माइक्रो अर्गनिजम है, जड़ा काला अजार करता है लेश्मेनिया बार एक होर का लियाद रखनी है चैप्टर रिप्रोड़क्शन तों कि ये बाइनरी फिजन भी करता है बाइनरी फिजन मतलब दो हिस्सियां वेच ये टोट जन्द है, इन्दा खंडन हो जन्द है ये सेक्शुल रिप्रोड़क्शन दी एक टाइप हों दी है अगला कोश्यन जी, रिप्रोड़क्शन वाले चैप्टर चाहूँ कहने तो, fertilization result immediately in the formation of कहने जी, fertilization तो तुरंत बाद की बन दा है देखो, आपा सारे नूँ बता है जी, जदो मेल ते फीमिल के मीट मिल दे हन fertilization तो जस्ट बाद अपने कोल बन दा है जी, zygote की बन दा है जी, zygote, ठीक है जी जाइगोट बन दा है, इस तो बाद बन दा है, embryo embryo तो बाद आन दी है, stage fetus वाली, इस गल दा, खास क्याल रखना है जाइगोट नूँ बोल लिया जन दा है, connecting link देखो, एक माँ पे होते एक बच्चे देवेच जड़ा पहला cell बन दा है एक वाइरस द्वारा, वाइरस दा नाम किये, HIV वाइरस, फुल फॉर्म इन दी, human immunodeficiency virus ते AIDS दे विच भी तुसी की याद रखना है, इस दी फुल फॉर्म याद रखनी है acquired immunodeficiency syndrome, अकसर इते की लिखया हूंदा है, symptom लिखया हूंदा है, so इते confused नहीं होना AIDS दे विच की आना जी, ऐस दे syndrome, चल दे हैं जी, अपने अगले कुष्यन वाल, अच्छा कुष्यन है जी, कुष्यन नीचे चला गया, आगे जी, देखो केंदे जी, the ratio of number of chromosome in human zygote and human sperm केंदे जी, आपने zygote दे विच ते sperm दे विच रेशियो दसनी है, जी, देखो zygote हुन्दे डिपलोईड, chromosome हुन्दे ने इन दे विच 46 यानी की 6 आली, sperm हुन्दी है जी, हैपलोईड, sperm विच chromosome हुन्दे ने जी, अपने को ल, तेई chromosome केंदे हुन्दे ने जी, तेई, अगर तुसी एन अधी ratio विखोगे, की बनेगी जी, ratio इन अधी ratio बनजेगी अपने को ल, 2, ratio 1, जी, option A है अपने को ल, इत्थे correct हो जेगी, मैं थे तानू एक गल दस दमा, कदे भी तानू question आजवे, एक gametes नू चढ़के, ठीक है जी, जी, जीड़ा मेल दा, sperm, female दे ओवा नू चढ़के, बाकी सारे इंसान दे सेलवेच छेयाली ग्रोमोजोम होंदे हैं, इस गल नू याद रखना है, सो आन वाले जिमेदे, जिनने भी एमेदे कोश्चिन आंगे, ताटे सारे हल हो जानगे, चल दे आज़ जी, अपने अगले कोश्चिन वाल, आप पहला भी डिसकस कर चुके हैं, एक कोश्चिन, कहन जी, अनु वाइं शिक्ता दा पिता किसनु क्या जन्दे, अपपा सब नू बता है, मैंडल नू क्या जन्दे, मतर दे पोद दे हुते, पी प्लांट दे, मैंडल जी ने एक्सपेरिमेंट कीता सी, ते अपने सारी आप्जरवेशन इनना ने आपनों दितनी आँ सी, चल दे साइटोलोजी दे नाल-नाल ब्रैकेट दे लिखिया हुंदा है, सेल बायimbालोजी, कि यसक रिखिया हुंदा है, सेल बायोजी थोसरा है, मैंडल सइटा सेल सब्ता जיל स्क्रेटा, इस सले साइल बाय Frankie घ्रिकेंटर, अगे ऐगले ख़ंदे केंदे जी टाइफाइड इस कोच्ट बाइट ता लिगाल दास ना टाइफाइड एक बैक्टीरिया द्वारा किता जन्द है उन तुसी ऑप्षन देखके याइडिया लालोगे सेल्मोनेला टाइफी टाइफाइड ते टाइफी सेम से मागया जी जन्यावी बुमारिया ने लगपग 80% देवेचे ता अनु जड़ा नाम है और कॉमन मिलजेगा सेम मिलजेगा और्गैनिजम दा नाम ते बुमारी दा नाम इस तो तो अनु अंसर पता लगजेगा लगपग पट 10% हमें दिया है गी है जिमें आप उपर काला अजार डिसकस क यह तानु यादी घरनिया पहने है चल देया जी अपने अगले कोशन वाल 14th कोशन है ते उमीद करना तानु सारे अनु एक कोशन अच्छे लगए होनगे ते हर्जम तानु एक रिक्वेस्ट करना जी ताडे जिनने भी माकसान प्लीज कमेंट बॉक्स दे वेचे दसके जा भी पामांगे जिस वच आपां केमिस्ट्री दे जिनने भी कोशन होनगे ओ डिसकस करांगे ठीक है जी चल देया होन आपां अगले 14th कोशन वाल केंदे जी विच इस दे लार्जस्ट फाइलम इन अनिमल किंडम देखो जी यह चैप्टर है डाइवर्स्टी इन लिविंग और गैनिजम काफी वड़ा काफी इंपोर्टेंट चैप्टर है बट ए अकसर जेड़े साइंस वाले बच्चे नहीं है गे चैप्टर नों याद करना बड़ा ज्यादा मुश्किल हुनदा है तो अगर तुसी यह चैप्टर नों नहीं कर दे कोई गाल नी बट इन दे कोछ जेड़े बेसिक कोश्चन ने हो कार लाने ने जमेया कोश्चन आगया जी लार्जस्ट फाइलम लार्जस्ट फाइलम हुनदा जी आर्थरो पोड़ा लार्जस्ट फाइलम केड़ा आर्थरो पोड़ा एक एड़ा फाइलम है इंसेक्ट्स वाला फाइलम है जिनने इंसेक् याद रखना है क्या जंदा है? वर्टी ब्रेटा. ठीक है जिए? चल देंगा अपने अगले कोशिन वाल अजदा आखरी कोशिन चैन्दे जिए विच ओफ दे फालोईइंगे जिए लिक्विड कनेक्टिव टिशू कहने जी liquid connective tissue के ड़ा है देखो जिते liquid connective tissue याजवे अपना अक्सर सोच देए blood हुं देखो जी blood option जी नहीं हैगा bone है अपनों पता है जी solid हों दिये cartilage भी solid हों दा bone marrow हों दिये बचिया की जी lymph और लिम्फ है कि जी देखो कोछ जगां शरीर देवे चैमें दिया हुदी हैं जिते बलड नहीं पहुंच पानदा बलड देविच्छो कोछ हिस्सा प्लाजमा ते कोछ प्रोटीन ते वाइट बलड सेल बार निकल जन देने यह जड़ा फ्लूड बार जन दे एगनू बोल देने जी अपान लिम्फ ते इस दा एक होड नाम हुंदा इस नू बोल ले जन दा जी मिडल मैं एसी अज़दा अपना टेस्ट उमीद करदा तनू सार्यानू ए वीडियो बहुत चंगी लगगी होएगी ते तुसी एंड ते आज जरूर अपने माक्स कमेंट बॉक्स विच दासके जाने हन ते अगर एक वीडियो तनू चंगी लगदी है एस नू अपने दोस्ता में तरनल भी शेर करो so that OVS वीडियो दा लाब उठा सकन तनवाज जी